मैं तो उन्हें देखकर चौकी गया, महीने के आकरी दिन चल रहे हैं और हाथ भी बहुत तंग है, बाबा न जाने क्या मांग बठे बाबा? आप? आये ना? लगता है बाबा को पैसो की जरूरत आ पड़ी है बढ़ना यहां कोड़ आने वाला था? इस बार पैसी की समस्या कुछ ज़्यादा ही होगी है पत्नी की इलाज के लिए भी पूरी दवाया नहीं खरीद पा रहे हैं अगले मैने बड़े बेटे का जनम दिन है और उसे भी कपड़े और जूते दिलाने है बाबा को भी अभी आना था? आज ये शांती बड़ी अजीब सी लग रही है पत्नी की नजर दिसी भी दिल में चुब रही है और सामने बाबा इतने आराम से खाना खा रहे है यहां मेरी गवराट बढ़ती जा रही है बाबा न जाने क्या बुलने वाले है सुनो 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 बेटा बेठो मैं शंकित हूं की बाबा कोई न कोई आर्थिक समस्तर लेकर आये है बेटा खेती के काम में घड़ी बर की भुस्तत नहीं मिलती इस वकत काम का बहुच जोर है रात की गाड़ी से वापस सला जाऊँगा तीन मेने से तुम्हारा फोन नहीं आया लेकिन कोई बात नहीं मैं जानता हूँ तुम परिशान रहते हो तभी ऐसा करते हो रख लो लेकिन बाबा रख लो तुम्हारे काम आएंगे इस साल धान के पसल बहुत अच्छी हुई है और गाओं में कोई दिक्कत भी नहीं है तुम बहुत कमजोर लग रहे हो डंग से खाय पिया करो और भुक कभी ध्यान रखा करो बाबा तो मेरे परिवार के लिए कितना सोचते है और मैं उनके बारे में क्या सोच बैठा तरस आता है मुझे अपनी सोच पर सच में माबाब तो भगवान होते है ले लो रख लो बहुत बढ़े हो गए हो क्या नहीं तो बाबा कभी कभी हमारे समझने में बहुत भड़ी गल्पी हो जाती है माबाब कभी गलत नहीं होते है बच्पन में मुझे स्कूल भिजने के पहले बाबा मेरी जेम में अठने डाल दिया करते थे पर तब मेरी नजरे आज की तरह जोकी नहीं होते थे दोस्तों एक बात हमेशे धान दखे माबाब अपने बच्चों पर बोज़ हो सकते है बच्चे माबाब पर कभी बोज़ नहीं होते झाल पर बोज़ किते है दोस्तों पर का है भी माबाब अपने भी माबाब पर आपने दोस्तों झाल झाल